Tumhara Dil. एक लड़की थी, रंजना, बहुत ही खूबसूरत। जितनी वह सुंदर थी उतनी ही ईमानदार और नेक दिल की थी। न किसी से झूठ बोलना, न फालतू की बातें करना, बस अपने काम से काम। रंजना की क्लास में एक लड़का था जो मन ही मन उससे बहुत प्यार करता था। उसका नाम संजय था। लड़का अक्सर उसके छोटे मोटे काम कर दिया करता था। बदले में जब लड़की मुस्कुराकर thank you कहती तो लड़के की खुशी की सीमा नहीं रहती। एक बार की बात है, संजय और रंजना साथ साथ घर जा रहे थे। तभी जोरदार बारिश होने लगी। दोनों ने एक पेड़ के नीचे शरण ली। बारिश बहुत तेज थी। कुछ ही पलों में बूंदें छन छन कर नीचे आने लगीं। ऐसे में बारिश से बचने के लिए दोनों एक दूसरे के बेहद करीब आ गए। रंजना को इतने करीब पाकर संजय अपने जज्बातों पर काबू न रख सका। उसके रंजना को प्रजोस कर दिया। रंजना भी मन ही मन संजय को बेहद पसंद करती थी, इसलिए वह भी राजी हो गई और इस तरह दोनों का प्यार परवान चढ़ने लगा। एक बार की बात है, रंजना उसी पेड़ ने नीचे संजय का इंतजार कर रही थी। संजय बहुत देर से आया। उसे देखकर रंजना नाराज होती हुई बोली, तुम इतनी देर से क्यों आए? मेरी तो जान ही निकल गई थी। संजना की बात सुनकर संजय मुस्करा दिया, अरे मेरी रंजो, मैं तुमसे दूर कहाँ गया था, मैं तो तुम्हारे दिल में ही रहता हूँ। तुम्हें यकीन न हो तो अपने दिल से पूछ लो। इस प्यार भरी बात को सुनकर रंजना अपना सारा गुस्सा भूल गई। एक दिन दोनों उसी पेड़ के नीचे बैठे बातें कर रहे थे। रंजना पेड़ के सहारे बैठी थी और संजय उसकी बगल में ही बैठा था। तभी रंजना बोली, संजू, तुम मुझसे शादी कर लो, नहीं तो मैं मर जाऊंगी। संजय बोला, रंजो, ऐसी बातें मत किया करो, अगर तुम्हें कुछ हो गया तो मैं तो मर ही जाऊंगा। रंजना कुछ नहीं बोली। वो उम्मीद भरी नजरों से संजय की ओर देखती रही। संजय ने अपनी बात आगे बढ़ाई, तुम चिंता मत करो, मैं जल्दी ही अपने घर वालों से बात करूंगा। धीरे धीरे काफी समय बीत गया। एक दिन की बात है, दोनों लोग उसी पेड़ के नीचे बैठे हुए थे। उस वक्त संजय का चेहरा उतरा हुआ था। रंजना के पूछने पर वह रुआंसा होकर बोला, मैं अपने घर वालों को बहुत समझाया, पर वे हमारी शादी के लिए तैयार ही नहीं हो रहे हैं। उन्होंने मेरी शादी कहीं और तय कर दी है। ये सुनकर रंजना का कलेजा फट पड़ा। उसका मन हुआ कि वह जोर जोर से रोए, लेकिन उसने अपने आप पर काबू पा लिया और बोली, संजू, मैं तुम्हें कभी भुला नहीं सकती। प्लीज मुझे माफ कर देना। संजय धीरे से बाला, वैसे अगर तुम चाहो तो हम लोग हमेशा अच्छे दोस्त रह सकते हैं। रंजना ये सुनकर जोर जोर रोने लगी। संजय ने उसे बहुत समझाया, पर रंजना चाहकर भी अपने आप पर काबू नहीं कर पाई और वह रोते हुए अपने घर को चली गई।
देखते ही देखते संजय की शादी का दिन आ गया। उसे यकीन था कि उसकी शादी में रंजना जरूर आएगी, पर ऐसा नहीं हुआ। हाँ, उसका भेजा हुआ एक गिफ्ट पैक उसे जरूर मिला। संजय ने कांपते हाथों से उसे खोला। उस गिफ्ट को देखते ही संजय बेहोश हो गया। गिफ्ट पैक में और कुछ नहीं, खून से लथपथ रंजना का दिल रखा हुआ था और साथ में एक चिट्ठी भी थी जिसमें लिखा हुआ था, अरे पागल, अपना दिल तो लेते जा, वरना अपनी पत्नी को क्या देगा। दोस्तों, किसी के लिए मोहब्बत टाइम पास होती है और किसी के लिए जिंदगी से बढ़कर। इसलिए अगर किसी से मोहब्बत करना तो उसे ताउम्र निभाना, वरना क्या पता आपका हाल भी संजय जैसा हो जाए, जो उस दिन के बाद न तो जी सका और न ही मर सका। उसकी सारी जिंदगी पछतावे की एक दर्द भरी दास्तान बनकर रह गई। kahani अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब और video को लाइक कर दीजिएगा। धन्यवाद।